देखिए, एक शब्द है Recognized, तो इस वीडियो में Recognized को Hindi और English में क्या बोलते हैं जानेंगे, Examples से सेंटेंसेस में शब्द को यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, समझिए इस शब्द को कि मूल रूप से Recognized जो है रिकॉग्नाइज से बना है। Recognized जो है यहाँ पर सेकेंड या थर्ड फॉर्म है रिकॉग्नाइज का। देखिए, Recognized जो है इसका प्रयोग हम पास्ट पार्टिसिपल की तरह भी करते हैं, मतलब एडजेक्टिव बनाते हैं ईडी लगा करके रिकॉग्नाइज में। मतलब होता है Recognized का knew and accepted someone और समथिंग, मतलब किसी व्यक्ति या वस्तु को जाना, पहचाना और माना, तस्लीम किया, मतलब Recognized. तो Hindi में अर्थ हुआ Recognized का पहचान लिया, शिनाख्त किया, पहचान करा, जाना, पहचाना, स्वीकार किया, तस्लीम किया। English में इसके Synonyms आते हैं knew, identified, comprehended, distinguished, cognized, acknowledged, allowed, granted and etc। मतलब और भी English में इसके Synonyms हो सकते हैं। Examples से सेंटेंसेस में समझते हैं शब्द को अच्छी तरह से। जैसे बोलेंगे आम बोलचाल में तो इस तरह से शब्द को प्रयोग करेंगे कि I recognized him and he also recognized me, मतलब मैंने उसे पहचाना और उसने भी मुझे पहचान लिया था। दूसरा Examples है कि India and Bharat both में names are internationally Recognized, मतलब इंडिया और भारत दोनों नाम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्वीकार किए जाते हैं। ठीक है, तो उम्मीद है आपने Recognized शब्द को Hindi और English में Examples के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.